जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाली हूँ, अगर आपको किसी की शराब छुटानी है तो सिर्फ एक बार दारू में ये वाला मंत्र बोल दो और काली माता का ये उपाय है जो मैं उपाय आपको बताने जा रही हूँ। यदि आप इस मंत्र को एक बार दारू में बोल दोगे तो उस बंदे की दारू उसी वक्त से छूट जाती है, यानी कि उसका अंदरूनी मन दिल कुछ भी गवाही नहीं देता कि वो दोबारा दारू को हाथ भी लगाए। तो ये जो काम है, ये काम आप लोगों को भी करना है। मेरा जो गुरु है वो हर किसी की दारू छुटवाता है तो ऐसे ही छुटवाता है जैसे मैं आपको बता रही हूँ। और बहुत बंदे हैं जिनकी दारू मैंने छूटती भी देखी, वो भी इस मंत्र के ज़रिए। लेकिन इसका क्या होता है ये बता दूं मैं आपको। पहले इसकी ना सेवा उठानी पड़ती है, यानी कि जो मैं मंत्र बताऊंगी आपको, इस मंत्र को कम से कम आप लोगों को ग्यारह दिन या इक्कीस दिन इसका लगातार जाप करना होगा, ठीक है। फिर उसके बाद आपका आदमी हो, आपका हस्बैंड हो, आपका भाई हो, आपकी सिस्टर हो, बहन हो, कोई भी हो, जो भी दारू वारू पीता है आपकी फैमिली में, तुम आसानी से खुद उसकी दारू को छुटवा सकते हो, वो भी हमेशा के लिए। जो मैं आपको उपाय बताने जा रही हूँ काली माता का, यदि आप इस उपाय को करेंगे तो उस व्यक्ति का खुद ब खुद मन नहीं करेगा कि वो दोबारा शराब को हाथ भी लगाए। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी भक्तों को पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बताऊंगी। यदि आप लोग किसी की भी दारू छुटवाना चाहते हैं तो इस तरीके से उसकी दारू को छुटवा सकते हैं, जो मैं आपको उपाय बताऊंगी। लेकिन बताने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe to like share comment ज़रूर कर देना, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो अगर आपको किसी की शराब छुटानी है तो सिर्फ आप लोगों को इस कार्य को करना होता है जो मैं आपको बताने वाली हूँ। जैसे कि देखो, माता काली के कितने बीज मंत्र हैं, ठीक है। आपने नेट पे चेक करे होंगे, गूगल पे चेक करे होंगे, यूट्यूब पर भी चेक करे होंगे कि कितने माता काली के बीज मंत्र होते हैं, ठीक है। अब जो बीज मंत्र होते हैं उनको कंटिन्यू कम से कम ग्यारह दिन या फिर इक्कीस दिन, ग्यारह या इक्कीस दिन तक उनका आप लोगों को जाप करना होगा। यानी कि कोई एक ऐसा मंत्र अपने माइंड में धर लो, नोट कर लो, जो आपको आसान लगे। जैसे कि बहुत मंत्र हैं, बीज मंत्र माता काली के होते हैं, आप कहीं से भी चेक कर सकते हो। बाकी मैं अपने हिसाब से आपको एक मंत्र बता रही हूँ, जो कि मैं आपको पहले भी मैंने बताए हैं, अब भी बता रही हूँ। जैसे कि ओम क्रीम कालिकाय नमः वाला मंत्र है, काली काली महाकाली ये वाला मंत्र भी है, ठीक है। ओम जयंती मंगला काली भद्र काली ये वाला मंत्र भी है। तो ये जो मंत्र है इन तीन मंत्रों में से एक मंत्र को आप लोग चूज़ कर लो और चूज़ करने के बाद उसको सही से रट लो, अपने दिमाग में भर लो, ठीक है। और जब आपके दिमाग में अच्छे से बैठ जाए वो मंत्र, आप पे मतलब 108 बार बोलना आ जाए, तो ही आप इसका, इसकी साधना करना मंत्र की। तो इस मंत्र की जो साधना है वो आपको 11 या 21 दिन करनी है लगातार। जैसे कि एक माला आप लोग सुबह करेंगे, अगर माला है आपके पास, नहीं है तो अपने अंदाजे से, उंगलियों के अंदाजे से लगा कर भी आप लोग कर सकते हैं। तो जैसे कि आप सुबह करेंगे, ठीक है, तो सुबह के करने के बाद फिर एक माला आपको शाम को करनी हो करेगी। कम से कम ग्यारह दिन या फिर इक्कीस दिन कंटिन्यू इसका जाप आपको करना है। जैसे ही आपको ग्यारह इक्कीस दिन पूरे हो जाते हैं इस मंत्र के बाद करने के बाद, तो आपको क्या करना है, जो भी आपके घर में शराब पीता है, दारू पीता है, कोई भी हो, चाहे आपका हस्बैंड हो या ब्रदर हो या सिस्टर हो, कोई भी हो जो आपके घर में शराब पीता है, तो उसकी शराब छुटवाने के लिए आपको क्या करना होगा, उसी मंत्र को, ठीक है, उसी मंत्र को ग्यारह बार बोलकर आपको उसी की दारू में दे देनी है। यानी कि जैसे आपका हस्बैंड है जो दारू पीता है, ठीक है, घर में पीता है, तो एक पौआ मंगा लेना है आपको, पौआ मंगा के उसमें आपको उस मंत्र को फूंक मार देना है। ग्यारह बार आपको सिर्फ उस मंत्र को उस पौए में बोल देना है और वो ही पौआ अपने हस्बैंड को दे देना है या अपने ब्रदर को देना है या सिस्टर को देना है, जिसको भी जो भी पीता है आपके घर में उसको दे देना है, ठीक है। जब वो उसे पिएगा तो जब तो वो लास्ट ही उसकी शराब होएगी, समझ लेना वो लास्ट ही है उसकी ज़िंदगी में जो कि वो पी रहा है लास्ट आपके हाथों से। तो उसमें मंत्रों का असर रहेगा, तो जैसे ही वो पिएगा, उसे पूरा पिएगा, तो उसी टाइम से उसका अपने आप ही मन हट जाएगा और उसको उल्टी आ जाएगी। अपने आप ही उसका दिल मन एकदम दारू को देख के उसको नफ़रत होने लगेगी। जब आप इस कार्य को करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा लोग परेशान रहते हैं कि उनके हस्बैंड दारू पीते हैं, जुआ खेलते हैं, सट्टा खेलते हैं, सब कुछ कर रहे हैं, ठीक है। अब आप इस परेशानी का हल इस तरीके से निकाल सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया है। या तो अगर आप ग्यारह दिन करें या फिर इक्कीस दिन करें, ठीक है, जो दिन आप पहले चूज़ करेंगे उतने दिन ही करना। तो ये जो चीज़ है ये सभी भक्त लोग कर सकते हैं, बिना गुरु के भी कर सकते हैं, गुरु मुख भी कर सकते हैं, लेकिन पहले आपको इस मंत्र की साधना करनी होगी जो मैंने मंत्र बताए हैं। तो चलिए दोस्तों, मैंने आप सभी को अच्छे से समझा दिया है और आपके समझ में भी आ गया होगा। अब हम आपसे मिलने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। माता काली आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी करें, खुश रहे आप और खुश रहे आपका परिवार। जय माता की, ओम नमः।